हेलो एवरीवन, चालू हो चुका है ऑनलाइन एप्लीकेशन form पीजी का, जो है government E Raghavendra Rao PG science college Bilaspur Chhattisgarh का। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए हम आ जाते हैं उनके वेबसाइट में। देखिए कुछ ऐसा आपको उनका वेबसाइट देखने मिलेगा। इसका जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा। अगर मान लीजिए आप वहाँ के ओल्ड स्टूडेंट हैं, आपने यूजी वहीं से कंप्लीट किया है, ग्रेजुएशन अगर आपने, तो डायरेक्ट यहाँ से आप लॉगिन करके आप, आप एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं। अगर आप नए हैं तो आपको करना पड़ेगा पहले रजिस्ट्रेशन। तो उससे पहले मैं एक चीज़ बता दूं कि ये देखिए फॉर्म का डेट नौ आठ दो हज़ार तेईस से स्टार्ट हुआ और इसका अंतिम तिथि है तेरह आठ दो हज़ार तेईस। तो इससे पहले आप अपना एप्लीकेशन भर लें। और एक चीज़ यहाँ पर देखिए आपको दिख रहा है कि कितने सीटें यहाँ पर हैं, तो आप देख लीजिएगा आपके कौन सा सब्जेक्ट है और कितने सीट हैं, आपको यहाँ पर बता देगा। चलिए तो फिर हम नए हैं तो हम यहाँ पर पहले रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं। देखिए तो यहाँ पर आपको बोल रहा है मोबाइल नंबर डालने के लिए, तो यहाँ पर आपको सिंपली डालना है अपना मोबाइल नंबर। उसके बाद यहाँ पर आप डालेंगे अपना पासवर्ड। देखिए अब कंफर्म पासवर्ड के बाद अब यहाँ पर आपको डालना है सिंपली अपना ईमेल। अब देखिए यहाँ पर मेल आईडी और पासवर्ड डालने के बाद आपको करना है यहाँ पर रजिस्ट्रेशन। देखिए तो सक्सेसफुली यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन हो चुका है। तो देखिए अब यहाँ पर आप फिल योर एप्लीकेशन पे आपको यहाँ पर क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद आपको आना सीधा नीचे और यहाँ पर आपको करना है एक्सेप्ट एंड I agree. उसके बाद देखिए यहाँ पर कुछ कोर्स आपको दिखने मिलेगा। तो यहाँ पर पूछ रहा है क्या आप रजिस्टर करना चाहते हैं पीजी कोर्स के लिए, तो यस करें। देखिए तो यहाँ पर अब मैनुअली आपको यहाँ पर सब चीज़ फिलअप करना है। तो यहाँ पर पूछ रहा है कि ग्रेजुएशन आपने कौन से के लिए आपको यहाँ पर डालना है, पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए तो कौन सा सेमेस्टर, तो यहाँ पर फर्स्ट सेमेस्टर रहेगा हमारा। यहाँ पर आपको सिंपली आपको डालना अपना डेट ऑफ बर्थ। यहाँ पर आपको अपनी कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। चलिए तो फिर हम नीचे आ जाते हैं। यहाँ पर आप पूछ रहा है कि आपने यूजी कहाँ, यूजी का आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है, लास्ट एग्ज़ाम कौन सा था, आपने क्या लिया था। यहाँ पर साइंस है तो साइंस लेंगे, नहीं तो यहाँ बहुत सारे कोर्स आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। पासिंग ईयर आपका क्या था, आपको वो डालना है यहाँ पर। उसके बाद आपका ये पूछ रहा है कि कहीं पास फेल या सप्ली या क्या था आपका रिज़ल्ट, उस हिसाब से आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर पूछ रहा है कि आपका कौन सा यूनिवर्सिटी था, तो यहाँ पर आप यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करेंगे। आपका यहाँ पर बोल रहा है रोल नंबर डालना है, तो यहाँ पर आप रोल नंबर डालेंगे।
उसके बाद यहाँ पर आपको यूजी का आपका जो ऑल एग्रीगेट है वो यहाँ पर आपको लिखना है। उसके बाद यहाँ पर आपको कितना मिला आउट ऑफ, तो यहाँ पर आप उसको एंटर करेंगे। देखिए एंटर करने के बाद ये पूछ रहा है कि आपका कॉलेज कौन सा था, तो यहाँ पर आपको सिंपली कॉलेज सेलेक्ट करना है। अब इतना भरने के बाद आप करेंगे सबमिट। देखिए तो सबमिट करने के बाद अब आ गया है पर्सनल डिटेल, तो यहाँ पर आपको अपना पर्सनल डिटेल डालना है। यहाँ पर आप फादर नेम डालेंगे, यहाँ मदर्स नेम रहेगा, अपना रिलीजन डालेंगे यहाँ पर। यहाँ पर आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है, यहाँ पर अपना डिस्ट्रिक्ट आप सेलेक्ट करेंगे जो आपके आधार पे है। अब यहाँ पर आपको डालना अपना पता और यहाँ पर आप डालेंगे अपना एरिया का पिन कोड। अगर आपको नहीं पता तो अपने आधार पे देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए यहाँ पर आपको डालना आधार नंबर, सिंपली आपको यहाँ पर एंटर करना अपना टेंथ का रोल नंबर। यहाँ पर स्पेशल कैटेगरी है तो नहीं तो नन करेंगे। अब देखिए यहाँ पर लोकल गार्जियन का नाम पूछ रहा है, तो आप अपने फादर्स का भी दे सकते हैं या फिर आपके रिलेटिव्स वगैरह रहते होंगे यहाँ पर तो उनका भी आप दे सकते हैं। यहाँ पर आप उनका मोबाइल नंबर यहाँ आपको डालना होगा। देखिए आपका डोमिसाइल सीजी का तो यस करें। प्रोफेशन पूछ रहा है, अगर आपके फादर फार्मर है, प्राइवेट जॉब करते हैं, गवर्नमेंट जॉब, तो यहाँ आपको एंटर करना पड़ेगा। यहाँ पर अगर आपके पास ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट है जो होगा तो यहाँ पर यस करेंगे, नहीं तो नो करेंगे। यहाँ पर आप माइनॉरिटी में आते हैं तो यस करेंगे, नहीं तो नो करेंगे। यहाँ आपको डालना अपना व्हाट्सअप नंबर। याद रखें कि व्हाट्सअप नंबर जो आपने लॉगिन किया है, जिस नंबर से बनाया आप उसी को डाल सकते हैं। देखिए वेंटेज वगैरह जैसे एनसीसी वगैरह आपके पास है या N S N S S certificate है तो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं, अगर नहीं है तो सेव करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए पेमेंट का पूछ रहा है, तो आपको सिंपली यहाँ पर पेमेंट करना है पचास रुपये का, तो यहाँ से आप पे कर सकते हैं। तो चलिए मैं पे करके बताता हूँ। देखिए पे करने के लिए यहाँ पर यूपीआई भी पूछ रहा है, यूपीआई आईडी से भी आप कर सकते हैं, फ़ोनपे या जीपे से भी या फिर क्रेडिट कार्ड से भी करते हैं। तो चलिए हम यूपीआई से ही कर लेते हैं।
देखिए तो चलिए हम यहाँ पर फ़ोनपे को सेलेक्ट कर लेते हैं, यहाँ पर अपना वेरीफाई करवा लेते हैं। यहाँ पर और भी देख सकते हैं कि बहुत सारे यूपीआई यहाँ पर हैं, जीपे वगैरह है, मान के चलिए यहाँ पे बाई you UPI. देखिए वेरीफाई होने के बाद करेंगे प्रोसीड। सिंपली अब आपको अपना ऐप खोलना है, वहाँ पर आपको शो करेगा पे करने के लिए, तो वहाँ से आप सिम, सिंपली पे कर सकते हैं अपने अकाउंट से। तो चलिए हम पे कर लेते हैं। देखिए तो यहाँ पर हमारा पेमेंट सक्सेसफुली डन हो चुका है। तो चलिए हम नीचे आ जाते हैं। अब यहाँ पर हमको करना है कोर्स सेलेक्ट पे क्लिक। अब सीधा हमको नीचे आना है और यहाँ पर देखिए I accept and agreed पे टर्म एंड कंडीशन को करेंगे। अब यहाँ पर आपको अप्लाई फॉर अदर कोर्स में जाना है और यहाँ पर आपको करना है सेलेक्ट। तो चलिए हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं बॉटनी है, केमिस्ट्री है, माइक्रोबायोलॉजी है, जियोलॉजी है, पीजीडीसीए है। तो आप यहाँ पर देख लेंगे आपको किसमें भरना है। तो चलिए हम पीजीडीसीए में भर रहे हैं, तो हम यहाँ पर पीजीडी सेलेक्ट कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर बोल रहा है ऑल कंपलसरी सब्जेक्ट है। अगर मान लीजिए आपको सब्जेक्ट देखना तो यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे अपना या अपना जो भी आपको सेलेक्ट करना सेमेस्टर वन में, टू में, केमिस्ट्री वगैरह में, तो यहाँ पर सेलेक्ट करके आप गेट सब्जेक्ट में देख सकते हैं। तो यहाँ पर सब पे बोल रहा है कि ऑल सब्जेक्ट कंपलसरी, यहाँ पर कोई ऑप्शनल और एडिशनल सब्जेक्ट नहीं है। तो ऐसे ही आप सेलेक्ट करेंगे। तो चलिए यहाँ पर हम डाल देते हैं पीजीडीसीए का। तो यहाँ पर देखिए बोल गेट सब्जेक्ट में हम क्लिक कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर बोल रहा है कि ऑल सब्जेक्ट इज़ कंपलसरी, तो यहाँ पर सेव एंड एग्री आप करेंगे। देखिए तो यहाँ पर मैं एक चीज़ और बता दूँ, आप और भी सब्जेक्ट यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे हमको मान लो और किसी पे ही हमको डालना है तो यहाँ पर गेट सब्जेक्ट में क्लिक करेंगे और यहाँ पर सेव एंड एग्री करेंगे। देखिए तो यहाँ पर आ चुका है दोनों सब्जेक्ट। तो देखिए आप यहाँ से प्रिंट फॉर्म कर सकते हैं, यहाँ से आप प्रिंट फॉर्म करेंगे तो ऐसा कुछ आपको फॉर्म देखने मिलेगा। तो इसको आपको आपको कॉलेज पे जमा करना है, तभी आपका वहाँ पर लिस्ट पे नाम आएगा। तो इसको प्रिंट और सेव भी कर सकते हैं। तो जल्द से जल्द इसको कॉलेज में आप जमा करें। तो चलिए फिर मैं ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो बनाते रहूँगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.